तो दोस्तों चलिए आज हम बात करते हैं अभिनेता और सिंगर किशोर कुमार के बारे में। किशोर कुमार के बारे में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो नहीं जानता होगा, जिसे इनके बारे में ना पता हो, ऐसा कोई हो नहीं सकता। अपनी ज़बरदस्त गायकी और अनोखी कॉमिक टाइमिंग से उन्होंने हर किसी के अपने चहेतों के दिल में जगह बना ली थी। किशोर कुमार अपने गाने को लेकर बॉलीवुड में तो मशहूर थे ही, लेकिन इसके साथ ही अपने चंचल स्वभाव से भी हर किसी का मन मोह लेते थे। अशोक कुमार के भाई होने के बावजूद भी उन्हें हिंदी सिनेमा में अपनी जगह बनाने के लिए बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने पड़े थे। बॉलीवुड में सफलता पाते ही हर एक्टर और सिंगर खुद के लिए आलिशान देखिए घर बनाना चाहता है। किशोर कुमार भी उन्हीं में से एक थे। और घर बनाने के लिए इनकी इस बात का ज़िक्र करना क्यों ज़रूरी बता देती हूँ। तो ये चाहते थे कि इनके पास एक ऐसा घर हो जिसमें हर कमरे में पानी हो और उनका बेडरूम भी पानी के ऊपर हो। इतना ही नहीं, इनकी एक ख्वाहिश थी कि वो नाव में बैठकर अपने बेडरूम से और अपने डाइनिंग रूम तक जाएँ, लेकिन अफसोस उनकी इच्छा पूरी नहीं हो सकी, उससे पहले ही उनकी डेथ हो गई। तो राजेश खन्ना और किशोर कुमार की आपस में काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। दोनों ने उन्नीस सौ छिहत्तर में आई फ़िल्म महबूबा में काम किया था। इस फ़िल्म का गाना मेरे नैना सावन भादो काफ़ी हिट हुआ था, लेकिन ये बात शायद ही आप लोग जानते होंगे कि इस गाने को पहले मोहम्मद रफ़ी गाने वाले थे, लेकिन राजेश खन्ना ने प्रोड्यूसर से कहकर ये गाना किशोर कुमार से गवाने के लिए कहा था। इसके लिए उन्होंने लगभग एक महीने तक अपने प्रोड्यूसर को मनाया था। बाद में ये गाना एक बहुत ही हिट साबित हुआ। और जब शुरू शुरू में किशोर कुमार के पास काम नहीं था तो एक बार ये क्या हुआ, निर्माता निर्देशक बी आर चोपड़ा के पास काम मांगने के लिए गए, लेकिन उन्हें काम देने के लिए बी आर चोपड़ा ने शर्त लगा दी। उन्होंने कहा कि मैं आपसे कि कुछ शर्तों पर गाने गवाऊंगा। किशोर कुमार ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं चाहे कितना ही बड़ा या छोटा सिंगर हूँ, लेकिन मैं किसी के लिए शर्त के ऊपर गाना नहीं गा सकता। उन्होंने कहा कि अगर कोई उनसे विनती करे, किसी बात के लिए रिक्वेस्ट करे, तो वो उस रिक्वेस्ट को मानकर उस काम को कर सकते हैं। तो बी आर चोपड़ा ने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि वे धोती पहनकर पान खाते हुए टेबल पर खड़े होकर गाना गाएं, और इन्होंने ये गाना गाया था जो काफ़ी हिट हुआ था। देखिए, किशोर कुमार उस सदी के एक ऐसे सिंगर थे जो मेल और फीमेल दोनों ही आवाज़ में गाना गा सकते थे। उन्नीस सौ बासठ में रिलीज़ हुई हाफ टिकट, उन्होंने आके सीधे लगी दिल पे जैसी गुजरिया ओ गुजरिया ये गाना था। इस गाने में मेल और फीमेल दोनों का ही वर्जन इन्होंने गाया था। दरअसल ये गाना लता मंगेशकर के साथ गाने वाले थे, लेकिन लता जी किसी कारणवश रिकॉर्डिंग नहीं कर पाई। अब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने खुद ही आवाज़ निकाली और उसके बाद उस गाने को रिकॉर्ड कराया। इनकी एक खासियत ये भी थी कि ये लता को बहुत ज़्यादा मानते थे, लता मंगेशकर को। जब भी लता मंगेशकर के साथ कोई गाना गाते थे तो प्रोड्यूसर से उनकी फ़ीस के बारे में जब पूछा जाता था तो वह कहते हैं कि लता दीदी से एक रुपया कम देना मुझे। अब ये जो था ना, एक रुपया लता से कम ही लेते थे उन्हें सम्मान देने के लिए। किशोर कुमार अगर किसी से बदला लेने पर उतारू हो जाते तो तो फिर किसी की नहीं सुनते थे। फ़िल्म प्यार किया जा में महमूद ने किशोर कुमार से ज़्यादा पैसे लिए थे। बस यही बात उन्हें बिल्कुल रास नहीं आई। फ़िल्म पड़ोसन में डबल पैसा लेकर उन्होंने महमूद से अपनी इस बात का बदला निकाल लिया था। किशोर कुमार और मधुबाला के प्यार की कहानी भी बहुत ही दिलचस्प है। मधुबाला ने काफ़ी कम उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया था, लेकिन उनकी अंतिम सांस तक किशोर कुमार ने उनका हाथ और साथ दोनों ही नहीं छोड़े थे। किशोर कुमार ने एक इंटरव्यू में खुद इस खुलासा किया था कि जब मधुबाला बीमार थी तो वह बेड पर लेटे लेटे काफ़ी परेशान हो जाया करती थी और वह उन्हें हंसाने का काम करते थे। अस्सी के दशक की बात है, जब देश में आपातकाल लगा हुआ था। ये बहुत ही रोचक किस्सा है जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। उस दौरान कांग्रेस ने किशोर कुमार से एक गीत गवाने की कोशिश की। उन्होंने उनसे गुजारिश की कि वो एक गाना गाएँ, लेकिन वो इसके लिए तैयार नहीं हुए। इस बात से इस बात से कांग्रेस को इतनी ठेस लगी कि उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो पर किशोर कुमार के गानों पर प्रतिबंध लगा दिया था। उन पर बैन लगाने वाले कांग्रेस नेता थे विद्याचरण शुक्ल, जिनकी बाद में नक्सली हमले में मौत हो गई थी। और देखिए, लोग घर में अक्सर बोर्ड लगाते हैं कि कुत्ते से सावधान। किशोर कुमार ने अपने घर के बाहर बोर्ड लगवा रखा था जिस पे लिखा था, किशोर कुमार से सावधान। एक बार producer director H S Rawail उन्हें पैसे चुकाने उनके घर गए। पैसे देने के बाद जब वह किशोर कुमार से हाथ मिलाने लगे तो रवेल ने जैसी हाथ उनके सामने किया, किशोर कुमार ने उनका हाथ अपने मुँह में लिया और काटने लगे। ये देख के रवेल जो थे घबरा गए और बोले, ये क्या कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि क्या आपने साइन बोर्ड नहीं पढ़ा? फिर दोनों हंसने लगे। किशोर कुमार की अजीबोगरीब हरकतों से परेशान होकर एक डायरेक्टर ने मदद मांगी थी। क्यों मांगी थी ये मैं आपको बताती हूँ कि उसने बाकायदा कोर्ट से एक एग्रीमेंट लिया ताकि अगर शूटिंग के दौरान किशोर कुमार उनकी बात ना माने तो वह उन पर केस कर सकें। अगले दिन जब किशोर शूटिंग के लिए सेट पर पहुँचे तो डायरेक्टर ने कहा, वैसा ही करते रहे। एक शॉट के बाद एक वह कार से सिर्फ इसलिए बाहर नहीं निकले क्योंकि डायरेक्टर ने उन्हें बाहर निकलने के लिए नहीं बोला था। इस फिल्म के एक और कार सीन में डायरेक्टर ने समझाया था, आपको कार से थोड़ी दूर तक जाना है और फिर उतर जाना है, सीन कट हो जाएगा। लेकिन किशोर दा कार से उतरे ही नहीं। अब डायरेक्टर इंतज़ार करता रहा। अगले दिन पता चला कि वह कार से खंडाला चले गए थे। <laughs> किशोर कुमार ने अपने घर में जो है बहुत अजीब अजीब काम करा रखे थे। लाइमलाइट में रहना और मीडिया अटेंशन पाना उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था। वह अपना समय एकांत में बिताना पसंद करते थे।
वह इंटरव्यू भी नहीं देते थे। लोग तरह तरह से इंटरव्यू के लिए तैयार रहते लेकिन वह नहीं रखते थे। उन्होंने अपने घर के लिविंग रूम में खोपड़ी और हड्डियाँ लगवा रखी थी। साथ ही अपने कमरे में रेड लाइट जला रखी थी और जबकि वह खुद हॉरर फ़िल्में देखने से डरते थे। देखिए, किशोर कुमार ने चार शादियाँ की थी, बावजूद इसके उन्हें अकेलापन बहुत महसूस होता था। उन्होंने एक बार एक इंटरव्यू में कहा था कि यहाँ पर कोई किसी का दोस्त नहीं है। वह कहते थे कि दोस्त बनाने के बजाय पेड़ों से बात करना ज़्यादा बेहतर।
तरह।
किशोर कुमार ने हिंदी सिनेमा के तीन नायकों को महानायक का दर्जा दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। उनकी आवाज़ के जादू से देखिए देवानंद सदाबहार हीरो कहलाए, राजेश खन्ना को सुपरस्टार कहा जाने लगा और अमिताभ बच्चन महानायक बने थे। किशोर कुमार ज़िंदगी भर कस्बाई चरित्र के भोले भाले मानस बने रहे। मुंबई की भीड़भाड़ पार्टियाँ और ग्लैमरस चेहरों के बीच में कभी शामिल नहीं हो पाए, लेकिन उनकी आखिरी इच्छा थी कि खंडवा में ही उनका अंतिम संस्कार किया जाए और इस इच्छा को पूरा भी किया गया। वह कहते थे कि फ़िल्मों से संन्यास लेने के बाद मैं खंडवा में बस जाऊँगा और वहाँ पर दूध जलेबी खाऊँगा। उनका ये अरमान था। लेकिन जो मुंबई जाता है वो इतना ज़्यादा बिज़ी हो जाता है कि फिर वो कहीं का नहीं रहता और निन्यानवे को सौ करने के चक्कर में रहता है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा। तो ये थी किशोर दा की कुछ बातें जो मैं आप लोगों से शेयर कर रही थी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो तो अगली वीडियो देखने के लिए इंतज़ार कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।